इस वीडियो को लाइक करें, हमारी जेनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस सामान में तो फुला गाड़ी तक पहुचा दो, उसे सामान में पर उसको पीछे पीछे हो लिए, रश बहुत था, वो शब्सक्राइब किसी तक बचा के निकल के गाड़ी तक पहुच गया, एक कुल्ड चो के सामान से लदा हुआ था, या उसके साथ जो भी था, वह वहा को जाने दिया, अफसोस तो उसको बहुत भुआ, आप खुछ सोचिए कि अगर किसी की वज़ा से आपका प्लेन मिस हो जाए, या काड़ी मिस हो जाए, या किसी चीज़ का कोई चांस मिस हो जाए, तो आपकी कैफियत क्या हो, उस गुस्से को याद कर लीए, बारा उस चास की, बहुत कोशिश की, लेकिन ब्लीड जादा होने की वज़ा से मैं नहीं पहुँच सका, अब यह साम घुस्से में तो बहुत थे, लेकि सोचने लेए, गारी तो वैसे ही चलीगी, मिस हो गई है, अब अगर मैं कुली को गतल भी कर दूँ, तो गारी वापस नहीं आएगी जा तो सकता नहीं, लہज़ घुस्सा आने का तो कोई फायदा नहीं, कोई बात नहीं, अल्ला को ऐसे ही मनजूर था, ऐसे ही होना था, और ल्ला की मर्जी के आगे इंसान क्या कर सकता है, चलो आज नहीं कल चला जाओंगा, तो इसके प्यार से मुस्करा के कुली को कहा, जहरे कोई बहुत नहीं, ट्रेन मिस्कर दिया और कोई बहुत नहीं, और जवाबिन मुस्करा भी रहा है, तो उसके चेहरे पर एक बशाशत से आगए, उसके चमक आगी उसकी आपप, उसने सामान उठा कर कहा, लाए में आपका सामान उठा लेता हूं, और करीबी रेस्टा उसके आपको पहुचा देता, वारल वो सामान लेकर आया, उसने सामान रखा, अब इस चास को फता था कि इस शकस में कल इसी वक्त ट्रेन पर जाना है, अगले दिन उसने क्या किया, कि वक्त से पहले उनकी बुकिंग करवा दी, ट्रेन की, और सामान लेने के लिए आगे, और सामान उठाया, और प्लेट फार्म पे आगे, अब जब प्लेट फार्म पे आया, तो साहब में कुछ पैसे देना चाहे, तो कुली ने कहा कि, मैं हर्गेज भी पैसे नहीं लोगा, मेरी गलती की वज़़ए से आपकी ट्रेन मुस हुई थी, मैंने बड़ी कोशिश की, यानि कि आपकी उस नुकसान का कुछ बदला दे सकूँ, तो मैं ना टिकेट के पैसे लूँगा और ना ही सामान उठाने के, बस ये मेरी तरफ से आपके लिए गिफ्ट है, अब वो शख्त भी बहुत मुस्यद थे, कि कमस कम ये शख्त ट्रेन का किराया तो ले ले, अगर स खिर्टी के पास बाहरा कर, खड़ा हो गया, अब शुक लगाने लगा, और बाते करने लगा, और वो अहसान मन नजरों से बार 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 वो देख रहे थे वो शख्स उसको, यदि वो भी मुहबबत से देख रहे थे, गाड़ी स्टार्ट हुई तो वो भी साथ ऐसा ऐसा जब गाड़ी नजरों से ओजन रहने की, तो बहुत महबबत से उसने हाथ इला कर उनको सीयाग किया, वो उस कुली की लिगाहों में ऐसी महबबत और ऐसी चाहत और ऐसा मान था, क्यों कहते कि ऐसा तो आज तक मुझे किसी अपने अजीज रिश्टेदार ने भी नहीं खु कि इतनी महब तक भारत ट्रेन चली गई, तो कुली ने कहा कि अच्छा मैं जरा नाश्टा कर लूँ, तो नाश्टे के लिग जब उसने जेम में पैसे डाले तो तीन हजार रुपे वहां, तो हुआ ये क्या, तो हुआ ये कि वो बाचीत के दौरान गहर महसूस तरीके से उ और फिर इन साहब ने 20 साल वाद अपनी डायरी निकाली, तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ पाया कि कुली की वज़ा से लेट होने का जो गम था वो तो रात को ये खतम हो गया, लेकिन इसकी महबत भरी अलविदाई नजर आज 20 साल गज़र जाने के बाद भी मेरे दिल को खड़ना कर देती, हैनि वो निगाहों की महबत, मुझे ट्रेन लेट होने का गम और अफसोस नहीं, अफसोस इस बात का, कि मैं एक महबत करने वाला इनसान वहां छोड़ाया, अब देखिए कि ये बंदा गालियां दे कर भी अपना गुसा निकाल सकता था, और उसका गुस साहब भी खुश, और दोनों एक गुसे को दुआएं दे रहे हैं, तो यही सिचुएशन हमारे साथ भी कहीं न कहीं पेश आती रहती है, बाश चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, कि जिनको हम सारी जिन्दगी पर लगाते हैं उटा नहीं सकते, मैंसे बच्चे से बरतन टूड़ तो मैंने अपने सबादा किया हूँ था कि नुकसान जो हो गया वो हो गया वो वो वापस नहीं आ सकता, और बाश अगत ऐसे लोगों के हाथ नुकसान होते हैं, वो बचारे उसको भर भी नहीं सकते, मैं उस बर गुसा नहीं करें, और यकीन माने कि गुसा आने के इद आ रही हैं घर नहीं जा रही, नहीं आपके सथ Eid करनी, हज से वापस आए हैं नहीं आप सफर पर जा रही हैं, मैं पहले घर नहीं जाओंगे, आपके साथ यो भी गुजारोंगी, हज से आते हैं तो आप देखिए, और लो भी इज्वाए जलदी से सभ को मेले, वो चोटी-चोटी चीज़ों में इंटर्फियर करते रहें तो आपको सोचिए कि ये महबते तो नहीं मिलती ना ये वफदारिया तो नहीं मिलती ये किसी की खैरखाई तो नहीं मिलती मुश्किल वक्त में कोई ऐसे ही तो नहीं काम आ जाता और वो जो वरतन ढूट चुट चुट चुटे हैं तो याद भी नहीं कौन को सा ढूटा थे उससे बेतर आ जाते हैं उससे चीज़े आ जाते हैं होता ये है कि इनसानों की बजाए चीज़ों से हमारी emotional attachment ज्यादा होती है ओ ये फुला चीज़ तो मेरे फुला जोज़ यादगारे रखी हुई है एक यादगार यहाँ अटक रही है एक वहाँ अटक रही है जंक से घर भरा हुआ है जगा गेरी हुई है लेकिन हम है कि अपने दिलों से इन चीज़ों की मादी चीज़ों की महबबत निकाली नहीं पा रहे नतीजा क्या है? इंसानों की महब्बत ही खत्म होके रही जगाई नहीं इंसानों की महब्बत की तो हमें पfieldा करना होगा एक मासुम बच्चा अपने बच्चे जब गलती करते हैं कुछ चीज खराब कर देते हैं कुछ तोड देते हैं गड़बट कर देते हैं तो जूर रुक के जरूर सोचा करें किया इनको मार के या इनको डाट के इनके साथ सकते चीख चला कि यह कुछ भे करके क्याँ उसे कुछ वापश हो चाएगा लेक City को बड़ी वजिताएं था आपको कोई बता देता है आपको बिच्चा इये गलती करके आ रहा कि यह एकसीड़ारेंट करके आ रहा करके आ यह वो बिचारा एक्सिरेंट के बाद एक इसान एक ग्रामे से गुजरता है, गलती है उसकी, लेकिन उसको एक सहारे की जरूरत है, उसको कंसोल करने की जरूरत है, लेकिन हम उसको घुसे भर जाते हैं, आए तो सही मैं उसकी खबर लेती हैं, यह शुकर करते हैं, जान बच गी और फिर उसको सिखाने के लिए उस वक्त जजबाती अंताज इक्तिार करने से कुछ फाइदा में आप पहले खुछ ठंडे हो जाएए अपना गम बलाइए अपना गुसा कम कीजे और उसके बाद आप सवाल कीजे क्या हुआ था सबसे पहले किये चलिए शुकर है जान बचको अल्ला का शुकर कोई बात ने चीजे आनी जाने अल्ला और दे दे कर इसमें भी कोई खैर थी अल्ला ताला इसमें भी कोई सबक से खाना चाहता है उसको मौका नहीं मिलेगा कि हो अपनी गलतीक्ती की इसलाह के लिये कुछ सोच सके उसको सोचने का मौका दीजे, उसके ट्रस्ट कीजे उसको यह कहने का मौका दीजेए मेरी मा मुझे बिलीव करदी, मुझ़प रितमात करती और गलतीयों भी हो सकाए